नमस्कार, RajaBanNaHai और इसी मुहिम के साथ स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, जिसमें हम सीखेंगे कि पैसे कैसे आते हैं, कौन लोग हैं जो हमें पैसे देते हैं, कौन सी ऐसी राशियां हैं एक्चुअल में जो हमें पैसा देती है। और इस वीडियो को मैं कनेक्ट करने की कोशिश करूंगा रजस सतप तमस के साथ। तो बने रहिए, जुड़े रहिए इस वीडियो में। धन्यवाद।
बॉम्बे से यहाँ पे आई हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगा इनका course, देवता का जो इन्होंने समझाया, अच्छी तरह से समझा है। हाँ, सर के लिए ये बात बताना चाहती हूँ कि भगवान ने इनको जो शक्ति दी है वो शक्ति को वापस जनता के लिए करें। मैंने ना इन, इनको फ़ोन किया था तो मेरा दांत का ट्रीटमेंट पूरा नहीं हो रहा था, तो इन्होंने मुझे कुछ बताया कि जो मंदिर है उसके ऊपर आप सफ़ेद चादर डालो, तो उसके बाद मेरा काम हो गया, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट मिला, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। जो भी सर ने बताया वो मैंने किया, उसके बाद मुझे घर पे अच्छा लग रहा है। और अभी उनका देवता स्थापित करने के बाद एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा है, सर ने अच्छा समझाया है। धन्यवाद सर के लिए।
चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। आप इस स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, ये है लगन चार्ट। ये लगन चार्ट कैसे बनाया जाता है, तो एक एस्ट्रोसेज एप्लीकेशन आता है, इनकी वेबसाइट्स भी हैं एस्ट्रोसेज वालों की। आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अगर एंड्रॉयड यूज़र हैं तो उसमें अपना date of birth, time of birth, place of birth डाल सकते हैं। इन केस अगर आप कंप्यूटर पे यूज़ करते हैं तो एस्ट्रोसेज वेबसाइट के थ्रू आप बना सकते हैं। तो चलिए आप अपनी एक कुंडली बनाइए। उस कुंडली को पहले मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये आप देख पा रहे होंगे, ये एक ब्लैंक लगन चार्ट है। इसके अंदर क्या होते हैं, बारह बॉक्सेस होते हैं, ट्वेल्व बॉक्स होते हैं इसके अंदर। आप देख पा रहे होंगे ये पहला बॉक्स है, ये दूसरा बॉक्स है, ये तीसरा है, ये चौथा है, ये पांचवा है, ये छठा है, ये सातवां है, आठवां, नौवां, दसवां, इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ। ये ट्वेल्व हाउसेस हैं। इसको कैसे देखते हैं, इसको एंटी क्लॉकवाइज चलता है। इस पहला बॉक्स यहाँ से स्टार्ट होकर सेकंड बॉक्स यहाँ आता है, थर्ड यहाँ आता है, फोर्थ यहाँ आता है, फिफ्थ यहाँ आता है, सिक्स्थ यहाँ आता है। वैसे ही ट्वेल्व हाउसेस तक ये ट्वेल्व बॉक्सेस होते हैं। इसके अंदर एक राशि लिखी होती है। राशि मैं आगे इसी के सेकंड स्लाइड में आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। इसके अंदर कोई एक नंबर लिखा होता है, जैसे एक हो सकता है, दो हो सकता है या बारह तक कुछ भी हो सकते हैं। वो जो नंबर है वो एक राशि का नंबर है। अब हम देख रहे हैं ये सेकंड स्क्रीन पे इन बॉक्सेस के एट्रीब्यूट्स क्या होते हैं। जैसे पहला जो बॉक्स होता है वो होता है आपके सेल्फ का बॉक्स, दूसरा बॉक्स होता है आपके मनी का बॉक्स, तीसरा बॉक्स होता है आपके पर्सनल इंटरेस्ट का बॉक्स, चौथा बॉक्स होता है इंटरनल पीस का बॉक्स, फिफ्थ बॉक्स होता है आपकी क्रिएटिविटी का, और सिक्स्थ बॉक्स होता है आपके वर्कशिप का, सेवेंथ बॉक्स होता है आपके पार्टनर या स्पाउस का। ये सारा वेदों में पहले से लिखा हुआ है। एस्ट्रोलॉजी की गणना हर कोई इसी तरीके से करता है।
एट्थ बॉक्स होता है आपके सडन अप या डाउन का, या कह लीजिए पेन का भी ये हाउस होता है। एक पेन भी यहीं से अराइज होती है। पेन कौन सी? जो थोड़ी देर के लिए आती है और चले जाती है। डिजीज़ का हाउस होता है सिक्स्थ वाला। इसके बहुत सारे को, को, को रिलेशनशिप होते हैं। जैसे मान लीजिए हम जैसे नॉर्थ के जोन की हम बात करते हैं, नॉर्थ का जोन अगर मनी एंड अपॉर्चुनिटी लेके आता है तो उसमें तीन देवता भी तो विराजमान है ना। जैसे बल्लाहट आपका चॉइस का शक्ति देता है, आपको चूज करने की शक्ति देता है, सही या गलत के फैसले की शक्ति देता है। सोम आपकी वो सनक है जो आपको काम करने के लिए मजबूर करती है। इन शॉर्ट ये वो सोम रस है हकीकत में जो किसी व्यक्ति को चलाए रखता है। जिस व्यक्ति का भी कोई कुछ करने की हिम्मत ख़त्म हो जाती है ना, कुछ करने का स्वाद ख़त्म हो जाता है, कोई करने की कुछ इमोशंस ख़त्म हो जाते हैं, ये वो सोम है। अब पढ़ेंगे तो इतना अच्छा साइंस है। अब मैं इसे एस्ट्रोलॉजी के साथ, ये मेरा समझ लीजिए इस चैनल का छठा या सातवां वीडियो होगा जो एस्ट्रोलॉजी के साथ मैं कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ। ये एस्ट्रोलॉजी भी एक बहुत अच्छी साइंस है। आप में से कोई अगर सीखना चाहे तो हमारा एस्ट्रो का कोर्स हो रहा है। मैं आपके सामने ये एक नंबर लिख दे रहा हूँ, nine double seven zero double eight double eight double eight. तो nine double seven six time eight इस नंबर पे कॉल करके अगर आप रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं तो करा लीजिए। ये फ़ोन करके मत पूछिएगा कि क्या इसका कोर्स मटेरियल होगा, क्या सिखाएंगे। मुझे कुछ सिखाना नहीं आता, मेरे पास कोई कोर्स मटेरियल नहीं है, पर हकीकत में जो भी मेरे को समझ में आता है वो है प्रैक्टिकल ओरिएंटेड साइंस। आप लोगों ने पहले भी इस चैनल को देख रखा है, हमेशा ही आप लोगों ने मुझे प्यार दिया है, तो आपको मेरी मन मनव स्थिति के बारे में पता होगा कि कभी भी मैं जब अप्रोच करता हूँ तो मैं उस वे से अप्रोच करता हूँ कि क्या मुझे इसका रिजल्ट मिलेगा। तीन लोगों के तीन अलग-अलग प्रकार के अप्रोच होते हैं, क्योंकि मैं फायर वाला हूँ ना, तो मेरा अप्रोच ऐसा होता है। इसी वीडियो में एक्सप्लेन करने की कोशिश कर पाया तो कर पाऊँगा। तो इस नंबर पे कॉल करके अगर आपको kundliGuruji का, हमारा एक ब्रांड नेम है वास्तु गुरुजी, वैसे ही कुंडली का मैंने कोर्स कराने के लिए kundliGuruji करके एक ब्रांड नेम बनाया है। बाद में ये कॉपी हो जाए, चार लोग इसको क्लेम करने लग जाए, तो ये मेरी किस्मत, मुझे इससे कोई पर्सनल इंटरेस्ट नहीं है। आप भी चाहें तो अपने नाम के आगे kundliGuruji लगा सकते हैं, क्योंकि ये सब वेदों के नाम है। जैसे वास्तु गुरुजी, ये भी एक वैदिक नाम है, वास्तु एक वैदिक नाम था और वैसे ही गुरुजी एक वैदिक नाम था, मैंने क्लब किया, वास्तु गुरुजी बन गया। आप कोई इसका ट्रेडमार्क ले ले, कोई इसको मान लीजिए अपना समझ ले, या कोई कह ले जी मैं अपने इसी नाम से बहुत समय से कार्य करते आया हूँ, तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये कोई मेरे पेट पालने का हकीकत में होता तो यही बात है ना कि कोई व्यक्ति का जन्म हुआ है और वो अपनी लाइवलीहुड इन सब कामों से निकाल रहा है, तो वो उसके हकीकत में अपने पेट को अन्न देने का अगर कोई काम करता है तो मेरी ज़िंदगी में अन्न देने के लिए बहुत सारे लोग हैं, मुझे इन नामों की कहीं पर मैं मोहताज नहीं हूँ। तो ये एक नाम हमने बनाया kundliGuruji, ये मेरे दिल की बात थी, मैंने आपके साथ शेयर किया। तो मैंने फिर से आपको बताया कि फर्स्ट हाउस से लेके हम पहुँच चुके थे आठवें घर तक। आठवां घर पेन का है।
नाइन्थ हाउस आपके गुरु का है। आप किस गुरु का हायर लर्निंग की हम बात करते हैं ना, तो बारहवीं तक की जो पढ़ाई होती है वो चौथा हाउस गवर्न करता है, उसके आगे की जो पढ़ाई होती है वो नाइन्थ हाउस गवर्न करता है। हाई एजुकेशन को नाइन्थ हाउस गवर्न करता है। इसके अलावा ये गुरु का हाउस भी कहा गया है। इसके अलावा आपके कहीं ना कहीं उस चीज़ का भी हाउस कहा गया है जिससे आप एंटरटेन होते हैं। पांचवा आपको एंटरटेन करता है, पर कौन सी चीज़ से एंटरटेन होंगे तो वो उसको निर्भर करता है। अब हम आगे आ जाते हैं। टेंथ हाउस आपके कैरियर का है, इलेवेंथ हाउस आपकी हायर गोल्स का है। आपके लाइफ में गोल तो आपने अचीव कर लिया, अब उसे और आगे कैसे बढ़ाएंगे। और ये फ्रेंड्स का भी हाउस है, इसे आप फ्रेंड्स के साथ भी कनेक्ट कर सकते हो, इलेवेंथ हाउस। ट्वेल्थ हाउस आपके लॉसेस का है, आपकी फॉरेन ट्रिप्स का है, आपके आइसोलेशन का है। आप आइसोलेट होते हो ना जब जगत से, तो आप बहुत सारी चीज़ों से आइसोलेट हो सकते हो। आप हॉस्पिटल जाके आइसोलेट हो सकते हो, आप जेल जाके आइसोलेट हो सकते हो, या हकीकत में फॉरेन कंट्री जाके भी अपनों से तो आप आइसोलेट हो सकते हो ना। अभी कोरोना वायरस चल रहा है तो ये वर्ड आपने सुना होगा कि अपने आप को आइसोलेट कर लीजिए, चौदह दिन के क्वारंटाइन में चले जाइए। तो ये जो बारहवां घर है ये क्वारंटाइन का है, ये आइसोलेशन का है, ये अपने आप को दुनिया से अलग करने का ये बारहवां घर है। और लॉसेस का भी है, वेदों में लॉसेस दिया है। और क्योंकि मैंने इन सारी बातों को एक नए एंगल से देखा कि आपकी जो बेसिक नेसेसिटी है उसको कैसे हम एस्ट्रोलॉजी के साथ बारह हाउसेस में कनेक्ट किया। जैसे आज जो इस वीडियो का सारांश है, जो इस वीडियो का अधिक जो पूरा मटेरियल जो इसमें आपको मिलेगा वो मिलेगा कैसे पैसा आता है, पैसे का वाहक कौन है। तो आज अगर हम बात करेंगे तो आज हमें यूज़ होगा दो और छः और दस, ये तीन घर की ट्रिनिटी आपको पैसा दिलाती है। ट्रिनिटी, हर चीज़ ट्रिनिटी में निर्भर करती है। कोई भी व्यक्ति जो अकेला आया है उसे कुछ लोग साथ देते हैं, उसके बिना वो कहीं पर नहीं पहुंच सकता। हो सकता है वो उसकी पत्नी हो, हो सकता है उसका बिजनेस का पार्टनर हो, हो सकता है वो उसका गुरु हो, हो सकता है वो उसका भाई हो, हो सकता है उसकी माँ हो, उसका बाप हो। कोई भी ऐसा व्यक्ति जो ट्रिनिटी को कंप्लीट करता है। ट्रिनिटी कौन सी होती है जो मैं आगे इसमें समझाने की कोशिश करूँगा। वही चीज़ों की वजह से धन की वर्षा होती है। अब हम देखते हैं या हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर बारह राशियाँ हैं। बारह राशियाँ इस तरीके से है। पहली राशि का नाम है एरीज, दूसरा टॉरस, तीसरा जेमिनाइन, चौथा कैंसर, पांचवा लियो, छठा वर्गो, सातवां लिब्रा, स्कॉर्पियो, सेजिटेरियस नौवां, कैप्रिकॉर्न टेंथ, एक्वेरियस इलेवेंथ और पाइसिस ट्वेल्व। ये बारह राशियाँ इन बारह बॉक्सेस में बैठती है। कभी भी कोई भी बॉक्स पे कोई भी नंबर लिखा हो सकता है, वो हो सकता है वन से लेके ट्वेल्व तक कोई भी नंबर लिखा हो सकता है। जो भी नंबर आपके फर्स्ट हाउस में लिखा है आपकी राशि जो है वो वही कहलाएगी। जैसे मेरा जो ये लगन चार्ट है, ये मैंने अपना एक लगन चार्ट भी एक्सप्लेन किया है यहाँ पर, इसमें फर्स्ट हाउस लिखा है तो मैं एरीज लगन का हूँ। एरीज, ये मैंने कहा ना एरीज। अब हर एक राशि का प्लैनेट, प्लैनेट हमारे नौ होते हैं।
बारह राशियाँ होती हैं और उनके लॉर्ड नौ प्लैनेट होते हैं। तो हर एक राशि के एक प्लैनेट इनको पहले से वेदों में मिला हुआ है। जैसे फर्स्ट राशि का मंगल, मार्स, पहला इन, इनको इसका, इसका राशि लॉर्ड है, इसका प्लैनेट है। दूसरी राशि का शुक्र है, तीसरी राशि का बुध है, चौथी राशि का चंद्रमा है, और वैसे ही आगे चलेंगे सन है, फिर से बुध आ जाता है, शुक्र आ जाता है, मंगल आ जाता है। अब आप देखेंगे तो देखिए है तो देखिए नौ राशियाँ, नौ राशियों में राहु और केतु को अभी थोड़ी देर के लिए लॉर्डशिप किसी भी घर की नहीं मिली है, पर सात लोगों को लॉर्डशिप मिली है, जिसमें से दो लोगों को चंद्र की एक ही लॉर्डशिप चार नंबर की है और सूर्य की एक ही लॉर्डशिप है पाँच नंबर की। इसके अलावा हर एक प्लेनेट को दो लॉर्डशिप्स मिली है, जैसे मंगल को एक और आठ मिली है, शुक्र को दो और उसके आगे ये सात मिली है। वैसे ही देखेंगे तो हर किसी प्लैनेट को चंद्र और सूर्य के अलावा दो दो लॉर्डशिप का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। इसके अलावा राहु और केतु को कोई लॉर्डशिप नहीं मिली है। जैसे नाइन प्लैनेट्स में अगर हम राहु केतु की बात करते हैं तो राहु और केतु को लॉर्डशिप नहीं मिलती। अब ये सारे ही रहस्य को आप kundliGuruji के course में सीखेंगे कि क्यों नहीं मिली और क्या उसका कारण रहा और कैसे उनको हम यूज़ करते हैं जब हम किसी भी कॉन्टेक्स्ट पे बात करते हैं। कॉन्टेक्स्ट क्या हो सकता है, जैसे फर्स्ट हाउस सेल्फ का है तो कोई व्यक्ति कैसा दिखता होगा तो ये फर्स्ट हाउस की प्रॉपर्टी हो गई। उसके पास पैसा कैसा होगा तो सेकंड हाउस की प्रॉपर्टी हो गई। वो करेगा क्या, है ना, कुछ ना कुछ वो करेगा, कुछ ना कुछ वो पर्सनल इंटरेस्ट उसका होगा ना, उसकी फैमिली की कुछ ना कुछ लाइफ होगी, तो ऐसा। उसके पास प्रॉपर्टी कैसी होगी तो चौथा हाउस उसका है ना, उसका इनर पीस कहाँ पर सेटिस्फाई करेगा, चौथा हाउस उसको बताएगा उसके पास प्रॉपर्टी कैसी होगी। वैसे ही पांचवें हाउस का भी कोई एट्रीब्यूट है, छठे का, सातवें का, इस तरीके से कुछ एट्रीब्यूट है। तो प्रश्न भी ऐसे ही आते हैं, क्या गुरुजी मेरी प्रॉपर्टी बनेगी? तो मैं अगर प्रॉपर्टी की बात करूँगा तो प्रॉपर्टी कहाँ से आ गई, चौथे घर से। तो चौथे घर की कोई ट्रिनिटी होगी, प्रॉपर्टी बनाने के लिए कोई ट्रिनिटी होगी ना, किसके माध्यम से प्रॉपर्टी मिलेगी, तो उसको देखते हैं। वैसे ही अभी हम इस कॉन्टेक्स्ट की बात कर रहे थे कि जी बारह राशियां हैं, नौ प्लैनेट्स हैं, पर बारह राशियों के चार एलिमेंट हैं। जब हम वास्तु करते हैं तो पांच एलिमेंट्स होते हैं, पांच एलिमेंट्स, पांच दिशाएं कही गई ना, पांच एलिमेंट्स कहीं। वैसे ही जब हम एस्ट्रोलॉजी देखते हैं तो चार एलिमेंट्स होते हैं, और जब मैं इन्हीं को जोड़ के कहीं ना कहीं साक्षात्कार या मान लीजिए रजस सत्व तमस में आ जाता हूँ, तब हम तीन ही एलिमेंट्स देखते हैं। तो ये भी एक छोटा सा इंसाइट था आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए। अब आप देखेंगे जो पहली राशि है, जो एरीज है, वो है फायर की राशि। वैसी ये चलता ऐसा ही है, एंटी क्लॉकवाइज चला, पहली फायर आएगी, दूसरी अर्थ आएगी, तीसरी एयर आएगी, चौथा वाटर आएगा। तो जो कर्क राशि है वो वाटर की है। वैसी ही फिर से फायर आएगी, फिर से अर्थ आएगा, फिर से एयर आएगा, फिर से वाटर आएगा। वैसे ही फिर से फायर आएगी, फिर से अर्थ आएगा, फिर से एयर आएगा, फिर से वाटर आएगा। तो चार राशियां, जो बारह राशियां हैं वो चार चार राशियों के कैटेगरी बंच में बस बटी हुई है। इसके अलावा एक आप बहुत अच्छी चीज़ इसमें देखेंगे कि हर एक एलिमेंट की तीन राशियां हैं। जैसे चार एलिमेंट्स की मैंने बात करी ना, तो हर एक एलिमेंट की तीन राशियां हैं। जैसे फायर की राशि कहेंगे तो एक, पाँच और नौ। आपको मैं इसके छोटे से इंसाइट्स देता हूँ, वैसे ही इसके आगे के भी इंसाइट्स हैं। फायर क्या चीज़ होती है, अग्नि क्या चीज़ होती है? अग्नि तीन प्रकार की होती है। पहली अग्नि होती है जो हमारे सर के पीछे होती है, हमारा हमारा जो मस्तिष्क है उसके जस्ट पीछे आप हाथ लगा के देखोगे ना, थोड़ा सा गरम गरम लगेगा। तो ज़िंदगी में पहली अग्नि वहाँ से आपने देखी। तो एरीज लगन क्या है, एरीज राशि क्या होती है? एरीज राशि क्या होती है? ये हेड की राशि है, ये आपको हमेशा आगे बढ़ाने की बात करेगी। मेरे लगन में भी पहली राशि है ना, इसलिए मैं इस तरीके की बात करता हूँ, कुछ अलग बात करता हूँ, कुछ विचार ऐसे निकाल के लेके आता हूँ जो अंतरिक्ष के विचार हैं, क्योंकि हेड्स को गवर्न करती है ना ये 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 आपकी उस अग्नि की बात करती है। दूसरी राशि होती है जो लियो की राशि है, ये जो लियो की पाँच नंबर की राशि है ना, ये होती है आपके हृदय की, आपके हार्ट की। आपने सुना होगा जब इंसान की जीवन से उसका प्राण निकल जाता है, जैसे इंसान की बॉडी से उसका प्राण निकल जाता है तो शरीर ठंडा पड़ जाता है ना, तो ये वो अग्नि है जो इंसान की प्राण वायु अग्नि को कहा जाता है, हृदय की अग्नि को कहा जाता है, आपकी हार्ट बीट को कहा जाता है। और ये जो नाइन्थ नंबर की अग्नि है ये आपकी जठार अग्नि है, आपके पेट की अग्नि है। वैसे ही एयर तीन प्रकार की होती है, अर्थ तीन प्रकार के होता है, वाटर भी तीन प्रकार का होता है। तो ये अब आपको रहस्य समझ में आया, बारह राशियों को तीन तीन के समूह में क्यों बांटा गया? क्योंकि तीन तीन प्रकार की अलग अलग चीज़ होती है। जैसे पानी भी तीन प्रकार का, एक पीने का है ना। अब चलो आगे आप कोर्स में आप क्या सीखेंगे, चाहे तो सीख सकते हैं इस कोर्स को ज्वाइन करने के लिए। फिर से ये नंबर आ गया, इस नंबर पे कॉल करके रजिस्ट्रेशन करा लीजिए। ये मत पूछिए कोर्स का कंटेंट क्या होगा, क्या सिखाएंगे। ये कोर्स मुझे जो लगता है तीन से छः महीनों का होगा। ऑलरेडी हमारा तीन से चार वीडियो उस कोर्स का आ चुका है, तो आप उसे जल्दी जल्दी देख लीजिएगा। आगे तीन से छः महीने और इस कोर्स को मैं देना चाहूँगा, जिसमें मैं पूरा Astrological Chart को क्लियर करूँगा। अब आप देखते हैं, जैसे अब इस हाउस, अब इस राशि की हम बात करते हैं, एरीज राशि की बात करते हैं, तो जाहिर सी बात है जो दो नंबर में होगा वो दूसरे नंबर की राशि होगी, क्योंकि पहले नंबर पे पहले नंबर की राशि रही। पहली भी हो सकती है, पाँच भी हो सकती है, नौ भी हो सकती है। तो हमेशा जो उसके आगे का नंबर है वो सेकंड बॉक्स पे लिखा होगा। हो सकता है दो हो, हो सकता है छः हो, हो सकता है दस हो। अब आप देखेंगे जब हम, हम पैसों की ट्रिनिटी की बात करते हैं तो पैसे की ट्रिनिटी बनती है दो, छः और दस के घर से, दो, छः और दस के घर से। वैसे ही मैंने काफ़ी बार, जब मेरा पहला वीडियो भी आया था यूट्यूब के अंदर VFC videos में, तो मैंने कहा था कि पैसा केवल दूसरों से आता है, पैसा केवल दूसरों। आज उस बात को मैं कंप्लीट करने की कोशिश कर रहा हूँ। दूसरा कौन होता है ट्रिनिटी में, दूसरा कौन होता है जो आप नहीं हो?
मेरी राशि अगर फायर की राशि है, इस बात को समझिएगा, तो मेरे जैसा मुझे पैसा नहीं देगा, इस बात को समझ लीजिए। इसको कैसे अचीव करते हैं वो मैं आगे समझाने की कोशिश करूंगा, पर इस चीज़ को पहले एक बेसिक थंब रूल समझ लीजिए। जैसे हमने समझा ना, नॉर्थ की दिशा अपॉर्चुनिटीज़ आती है, साउथ ईस्ट की दिशा से काम होता है, साउथ ईस्ट की दिशा से कैश आता है, वैसे ही कुछ इसके भी थंब रूल्स हैं। जो राशि आपके लगन की होगी और उसकी ट्रिनिटी क्या होती है, एक पाँच नौ, ये ट्रिनिटी है, ये तीनों राशियां फायर की है, तो आपको फायर एलिमेंट का राशि वाला कभी पैसा नहीं देगा, आपको हमेशा उसके विपरीत स्वभाव का व्यक्ति ही पैसा देगा। कौन विपरीत हो गया? Earth element. Earth element fire को कम करता है ना, या फिर उसके पहले स्वभाव का, पहला स्वभाव अगर हम बारह की बात करेंगे तो वाटर आएगा। वाटर क्या करता है? फायर को बुझा देता है ना, तो या तो बारह उसको पैसा देगा, बारह के कौन से कॉम्बिनेशन हो गए, बारह आठ और चार, ये वाटर की चार राशि, तीन राशियां हैं, वाटर की तीन राशियां हैं जो हमने इसमें एक्सप्लेन किया था। कर्क राशि वाटर की हो गई, स्कॉर्पियो राशि वाटर की हो गई, और वैसे ही पाइसेस राशि वाटर की हो गई। तो इनके नाम याद कर लीजिएगा, मैं नंबर से इनको ज़्यादा अच्छे से याद कर पाता हूँ। तो बारह आठ चार, या हम ऐसे बात करें चार आठ बारह, यही व्यक्ति आपको पैसा देगा। तो मेरे लिए लिमिटेड सोर्स ऑफ इनकम, मेरे लिए क्या, दुनिया में जो भी इंसान आया है उसके लिए लिमिटेड सोर्स ऑफ इनकम तय है, लिमिटेड सोर्स ऑफ इनकम। पर ये limited source of income in the context of only राशि तय है, in the context of human numbers तय नहीं है। ह्यूमन नंबर तो हमारी दुनिया के आधे लोग हैं जो हमें पैसा दे सकते हैं। मैं फायर वाला हूं और एयर वाला, तो फायर और एयर वाला मुझे पैसा नहीं देगा, इस बात को समझ लो। अर्थ और वाटर वाला मुझे हमेशा पैसा दे के जाएगा। पैसा क्यों दे के जाएगा? क्योंकि ट्रिनिटी ऐसी ही है, ये ट्रिनिटी में चलता है। अब हम बात करते हैं घर की। इस वीडियो का जो बेसिक रूल भी था, जो इस, इस वीडियो में मैं आपको समझाना चाहता हूं कि पैसा आएगा कैसे, तो केवल दूसरे नंबर घर से, छठे नंबर घर से और दसवें नंबर घर से आता है। अब आप देखेंगे इसमें बहुत प्यारे से, बहुत अच्छे से लिखा हुआ है और यही चीज़ मुझे एस्ट्रोलॉजी के प्रति अट्रैक्ट करती है। कुछ लोगों ने गुमराह किया इस सब बातों को, पर आप देखिए इसमें बहुत अच्छे से लिखा हुआ है कि तीनों घर का एलिमेंट सेम है। जैसे दो नंबर भी अर्थ एलिमेंट हुआ, छः नंबर भी अर्थ एलिमेंट हुआ, दस नंबर भी अर्थ एलिमेंट हुआ। इनकी लॉर्डशिप्स अलग-अलग हो सकती है, अलग-अलग हो सकती है, इनका लॉर्ड अलग-अलग हो सकता है, पर तीनों घर जो है उस पे जो तीन राशियां विराजमान हैं, तीनों अर्थ एलिमेंट की है। अब आप देखेंगे जैसे अगर एक, एक पैसा कैसे आएगा, सबसे पहला क्वेश्चन, अगर एक फायर एलिमेंट का जातक है तो उसको पैसा दो नंबर से आएगा। अब दो नंबर कौन हो सकता है? जिसके लगन में दो लिखा हुआ है, छः लिखा हुआ है, दस लिखा हुआ है, तो वो व्यक्ति पैसा देगा। अब हम इसका क्वेश्चन पूछते हैं, जैसे प्रश्न आते हैं मुझे कि भाई ये क्या काम करेगा, तो दो नंबर किससे रिलेटेड है? अर्थ से रिलेटेड है, तो ये क्या काम करेगा? ये खनिज में जा सकता है, ये डिगिंग कर सकता है ना, ये, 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 ये चीज़ों को निकाल सकता है ना, जो धरती के नीचे पाई जाती है। इसके अलावा ये लैंड के ट्रेड्स कर सकता है, जैसे खरीदी बिक्री और ज़मीन कर सकता है ना। अर्थ एलिमेंट क्या है, यही सब चीज़ें हैं। इसी तरीके से कुछ एलिमेंट्स हैं, उनके ट्रेड्स फिक्स हैं। जैसे दो नंबर वाला अगर हम अर्थ एलिमेंट की बात करेंगे तो ये वो सारे व्यापार कर सकता है जो ज़मीन संबंधित है। ज़मीन संबंधित, जैसे मान लीजिए एक किसान भी अपनी ज़मीन से जुड़ के ही तो कुछ उग जाता है ना, तो वो दोनों में आती है, वो अर्थ एलिमेंट में भी आती है, जो सब्जी भाजी या कुछ वो उसने उपजाया वो अर्थ एलिमेंट, क्योंकि धरती से ही वो चीज़ें उपज हुई उसकी। वैसे ही खनिज भी हैं, वो भी धरती से उपज होते हैं। वैसे ही बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जैसे पहाड़, पहाड़ को काट के जो लोग निकालते हैं ना, कुछ निकालते हैं, तो वो इसी के अंदर आती हैं चीज़ें। तो ऐसे काम ये कर सकता है। तो सेकंड हाउस ये तय करता है कि ये जातक काम क्या करेगा। दूसरा जो छठा हाउस है, इस ट्रिनिटी का जो दूसरा हाउस है, ट्रिनिटी की बात करी ना मैंने, दो छः दस ट्रिनिटी की बात करी, तो जब मैं दूसरे की बात करूंगा डेट मीन्स कि मैं छठे हाउस की बात करूंगा। तो छठा तय करता है कि आपकी सर्विसेज कैसी होगी, आपका प्रोडक्शन कैसा होगा। पहला तो तय किया कि आप किस व्यापार में आगे बढ़ोगे। दूसरा तय करता है, दूसरा इस ट्रिनिटी का छठा बॉक्स तय करता है कि आपकी सर्विसेज आप कैसी दे पाओगे, और दसवां तय करता है कि आपके प्रॉफिट एंड गेन्स क्या होते हैं। इसलिए मैंने कहा कि हर एक राशि अगर एक ही एलिमेंट की है, अगर तीन राशियां एक ही एलिमेंट की है, तो तीनों राशियों का रजस सत्व तमस कॉन्टेक्स्ट है। अगर हम यहाँ बात करें, सेकंड हाउस हमारा होता है रजस का, सिक्स्थ हाउस होता है हमारा सत्व का, और तमस का हमारा हाउस होता है जो टेंथ हाउस है वो हमारा तमस का हाउस है। रजस सत्व तमस, ये थोड़ा सा और डिकोड कर देता हूँ, फायर, एयर और वाटर। मैंने हमेशा ही इन सारे साइंस को कोरिलेट किया। जो व्यक्ति इन साइंस को कोरिलेशन नहीं जानता वो हकीकत में गुमराह कर रहा है। इस बात को सत्य मान के किसी किताब में लिख लीजिए, क्योंकि जो हमारे साइंस हमें मिली थी, जैसे वो वास्तु हो, वो एस्ट्रोलॉजी हो, या रजत सत्व तमस हो, है ना, वाक पित्त कफ हो, जो हमें आयुर्वेद के थ्रू मिला है, और हमें इस तरीके की पूजाओं का साइंस मिला है, हमें ये जो औषधियों का साइंस मिला है, ये सारा साइंस एक ही चीज़ को पता कराता है कि आप खुश कैसे हो, आप इजीनेस में कैसे आओ, क्योंकि आपको डिजीज़ हो गई है ना। कौन सी डिजीज़? मुझे पैसा नहीं आ रहा है, ये भी एक डिजीज़ है। मुझे कोई काम करने का मन नहीं कर रहा, ये भी एक डिजीज़ है, है ना। आप अपने इजीनेस से हट गए हो। वैसे ही बारह राशियों को बारह अंगों में डिवाइड किया गया है। जैसे मैंने कहा ना, एक नंबर हेड का है, वैसे ही दो नंबर गले का है, तीन नंबर आपके हैंड्स का है, शोल्डर का है। तो ऐसे आप पढ़ना चाहें तो गूगल कर लीजिएगा। बारह राशियां बारह आपके पार्ट्स ऑफ ह्यूमन बॉडी है।
तो इन्होंने भी, इन्होंने की बात किसकी मैं बात करता हूँ, जो वेदों में इंफॉर्मेशन डिकोड की हुई है, उस इंफॉर्मेशन में भी आपकी ह्यूमन बॉडी को डिकोड करके लिखा गया है। अगर हम एस्ट्रोलॉजी की बात करें तो ह्यूमन बॉडी की डिकोडिंग हो गई। जब हम वास्तु की बात करते हैं तो पूरा वास्तु पुरुष मंडल ही उस पर लिखा हुआ है। उन्होंने तो यहाँ तक पहुँच गए 45 देवताओं के माध्यम से कि हर एक देवता किस तरीके से आपके बॉडी ऑर्गन्स को गवर्न करता है। जैसे एनी का जो जोन है आप देखेंगे तो हेड का है ना, तो हेड में कौन सा देवता विराजमान है, अगर हम उसकी बात करते हैं तो सिखी विराजमान है। वैसे आईज में दो देवता विराजमान है, दिति एक जगह आईज पे विराजमान है। आप वास्तु पुरुष मंडल को डिकोड करोगे ना तो उसमें 45 देवता 45 अलग-अलग अंगों में विराजमान है। तो बात तो कहीं पैसे की चल ही नहीं रही है, बात तो ह्यूमन बॉडी को डिकोड करने की चल रही है, जो अलग-अलग लोगों ने, मतलब अलग-अलग विद्याओं के माध्यम से, हो सकता है हर एक ऋषि अपनी लाइफ में अपनी विद्या के ऊपर कंठस्थ रहा होगा, पर उस सारे ऋषियों ने अगर इस विद्या को आगे लेके आगे हमसे बात करी तो उन्होंने हमारी इजीनेस की बात करी, हमारी खुशियों की बात करी। तो मैं हमेशा कहता हूँ, जो भी व्यक्ति आपको भटकाता है कि मैं कुछ वास्तु कर दूंगा और पैसा बरसने लग जाएगा, मैं एस्ट्रोलॉजी बता दूंगा पैसा बरसने लग जाएगा, उसे आप सिर्फ केवल एक शब्द बोलना तो उसकी हिम्मत, उसकी इच्छा, उसके बारे में उसको खुद ही एहसास हो जाएगा। उसे सिर्फ ये पूछना कि तुमने क्या हासिल किया, तुम उसको बताओ। खुशियाँ हासिल करी तो वो बताओ कि तुम्हारा, तुम कितने खुश हो। तुमने पैसे हासिल किए तो तुम वो बताओ कि तुम कितने पैसे वाले हो। तुमने अपने जीवन में एक अच्छा, एक हेल्दी लाइफ हासिल करी तो तुम ये बताओ कि तुम कितने स्वस्थ हो। तो वो जिस भी क्षेत्र में अपने आप को एक्सप्लेन करने की कोशिश करेगा, एक आदमी आपको अपना बैंक अकाउंट दिखाएगा, एक आदमी अपनी फिटनेस रिपोर्ट दिखाएगा, है ना, तो उसने ज़िंदगी में इस पूरी विद्या को सिर्फ उसी कॉन्टेक्स्ट में समझा है। इस बात का आप इस तरीके से शॉर्टकम निकाल सकते हो। कोई व्यक्ति बैंक अकाउंट दिखा रहा है तो हकीकत में उसने पैसा कमाना सीखा इस विद्या से। कोई आदमी अपनी हेल्थ रिपोर्ट दिखा रहा है तो हकीकत में उसने हेल्दी कैसे रहा वो सीखा। तो उससे ये प्रश्न पूछना, क्योंकि बोलने वाला अगर आपको गुमराह कर रहा है तो उस बोलने वाले को आप इस तरीके से उसके आगे का प्रश्न पूछ के अपने आप को गुमराहट से निकाल सकते हो। ये तो एक जनहित पे जारी सूचना जो आपको पसंद आए तो ज़रूर इस कमेंट में, इस वीडियो के कमेंट में कमेंट कीजिएगा। और आप जैसे मेरे सारे चाहने वालों से एक ही रिक्वेस्ट है कि इन वीडियोस को शेयर कीजिए ताकि जो लोग आज भी गुमराहट में हैं वो बाहर निकले। और गुमराहट क्या होती है, एक वास्तु वाला पैसे लेने के नाम से आपको चार जगह तोड़ना फोड़ना सिख बता देता है और आप कर नहीं पाते, और कहीं ना कहीं वो वास्तु वाला अपने आप को बच के निकल जाता है। मैं कहता हूँ ऐसे वास्तु वाले हकीकत में उन्हें कुछ ज्ञान है ही नहीं, क्योंकि जब मैं महावास्तु वालों को समझता हूँ, महावास्तु में खुशदीप बंसल साहब अकेले की मैं बात कर रहा हूँ, तो उन्होंने कहा कोई दिशा सही कोई दिशा गलत नहीं है और हम उपचार करते हैं बिना तोड़-फोड़ के। बिना तोड़-फोड़ के जो उपचार करना जानता है उसे ये पता है कि कैसे एस्ट्रोलॉजी को, कैसे आयुर्वेद को, आयुर्वेद को क्लबिंग करना भी मैं आगे वीडियोस में सिखाऊंगा कि कैसे एक औषधि, एक औषधि कहते हैं ना, जैसे अजवैन है, अजवैन के पौधे को कहाँ लगाया जा सकता है, बरगद के पौधे को कहाँ लगाया जा सकता है। इसके अलावा भी हमें इतने अच्छे अच्छे रहस्य हमें पीछे से मिले हैं जिसमें हम, हमारे घर में जो धूप अगरबत्ती जलती है, है ना, हमारे यहाँ कोई अगरबत्ती भी जलती है उसमें कोई ना कोई एक ऐसा फ्रेगरेंस होती है, है ना, कोई फ्रेगरेंस जैसे चंदन की फ्रेगरेंस होती है, तो ये कौन सी राशि वाला जलाना पसंद करता है, मैंने यहाँ तक इस चीज़ को सीखा है और बहुत अल्टीमेट साइंस है। सिर्फ गुमराहट ना हो तो इसे मज़े के लिए यूज़ करना है। और जब आप मज़े के अंदर आ जाते हो, जब आपका फिफ्थ हाउस, क्योंकि फ़न का जो हाउस है वो फिफ्थ हाउस है, आपको मैंने यहाँ बताया नहीं पर आप लिख लीजिएगा, ये फ़न का हाउस फिफ्थ हाउस है। जैसे ही आप फिफ्थ हाउस को जागृत कर लेते हो, इस ट्रिनिटी में एक ऐसा हाउस जागृत हो जाता है जो पैसे को कहीं से रोकेगा नहीं। मतलब जो पैसे अगर अगला मना भी करे ना, आपके पास नहीं आएंगे तो भी पैसे आने चालू हो जाते हैं अगर ये फिफ्थ हाउस केवल जागृत हो जाए। और फिफ्थ क्या करता है, नाइन्थ के थ्रू ऑपरेट करता है, और नाइन्थ क्या करता है, इलेवेंथ के थ्रू ऑपरेट करता है। तो ये ऐसी ट्रिनिटी बनती है। ये ट्रिनिटी के अंदर सिर्फ ये वाला जो हाउस होता है वो एयर एलिमेंट का होता है, क्योंकि दोस्त बनाते हैं ना, ये दोनों एलिमेंट्स जो होते हैं एयर एलिमेंट या डिफरेंट एलिमेंट का होता है। अगर ये एक नंबर है तो इसका एयर होगा, बाकी ये दो एक जैसे होते हैं, पाँच और नौ। ज्ञान बिना गुरु के नहीं आ सकता, जीवन में खुशियां बिना गुरु के नहीं आ सकती। ये सारी वेदों में लिखी हुई कुछ की पॉइंट्स है जो हमारे लोगों ने हमें एक्सप्लेन किया। मैं फिर से आ जाता हूँ अपने कॉन्टेक्स्ट पे कि जैसे अगर ये एक नंबर वाला जातक है, एक नंबर इसका लिखा है, एक हो सकता है, पाँच हो सकता है, नौ हो सकता है, इस जातक को केवल दो छः दस वालों से पैसा आएगा या दो छः दस वालों के काम से पैसा आएगा। दो छः दस क्या होता है, जो अर्थ एलिमेंट है। अर्थ तीन प्रकार की हो सकती है, मैं ऐसे ही आपको बता रहा हूँ। गुफा है ना, गुफा याद आ गया होगा, पहाड़ की चोटी है ना, पहाड़ की चोटी, तो ऐसी कुछ चीज़ों से पैसा आ सकता है। गुफा हमेशा आपको याद होगा कि जैसे हीरे की खदान गुफा की होती है ना, पहाड़ की चोटी है ना, समझ में आ रहा होगा कुछ कुछ, और गूगल सर्च कर लीजिएगा, बहुत कुछ मिल जाएगा। या कोर्स ज्वाइन करना चाहें इस नंबर पे कॉल करके कोर्स ज्वाइन कर लीजिएगा। ये छः, तीन से छः महीने का कोर्स है, धीरे धीरे हम चलते रहेंगे, मैं अपने इंसाइट शेयर करते रहूँगा, पर इसे मनोरंजन के वे से लीजिए, काम पूरा करता है। पर जब आपका फिफ्थ हाउस एक्टिवेट होता है, जब आपका कर्म का हाउस एक्टिवेट मैं करता हूं, तो आप अपने काम में चले जाते हैं। अगर इस काम को सीखने के लिए नाइन्थ और फिफ्थ हाउस का कॉम्बिनेशन जरूरी है, और कर और सीखोगे किससे, जो गुरु आपका फिफ्थ हाउस एक्टिवेट कर देता है उसी से सीख पाओगे। ये भी एक रहस्य है। अब आगे चलते हैं, मैं एक और एक्सपीरियंस आपको कराता हूं। इस जातक के दो नंबर लिखा है फर्स्ट हाउस में, सेकंड राशि है ना, फर्स्ट हाउस पे सेकंड राशि कौन सी हो गई, टॉरस की राशि हो गई, और राशि किस एलिमेंट की हो गई? अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो अर्थ एलिमेंट की हो गई। इसका इसका राशि लॉर्ड हो गया शुक्र। अभी राशि लॉर्ड से मैं एक आपको कराने की कोशिश कर रहा हूँ, पर इसे अभी हम कनेक्ट नहीं कर रहे हैं। तो इसको पैसा कहाँ से आएगा? अब ये आदमी आपसे पूछेगा, भाई मेरे को पैसा कैसे आएगा? आप अपने बच्चों का, आप अपने पति का, अपनी वाइफ का, आप अपने जितने भी जान पहचान वाले हो, इनमें आप पक्का कीजिएगा इस बात को, तो इसको पैसा आएगा, अपनों से नहीं आएगा। ये अर्थ एलिमेंट का कोई भी काम करेगा, जैसे ज़मीन खरीदी बिक्री एक बात है जो मैंने आपको बताया अर्थ एलिमेंट के ट्रेड्स, उसमें इसको कभी ज़िंदगी में पैसा नहीं आएगा। इसको पैसा आएगा केवल दूसरों से। जैसे मान लीजिए ये पढ़ाएगा तो इसको पैसा आएगा। एयर का काम क्या हुआ? पढ़ाना। गुरु है ना, एयर का काम क्या हुआ? पढ़ाना। पढ़ाना, इंफॉर्मेशन को इधर से उधर पास ऑन करना, इंफॉर्मेशन पढ़ाना भी नहीं कहिए, ये केवल इंफॉर्मेशन को डिकोड करके दूसरों को बताएगा, नॉलेज को शेयर करेगा तो पैसा आएगा। पहली चीज़ ये हो गई। ये घूमेगा फिरेगा तो घूमेगा फिरेगा कि क्या मतलब हो गया, एयर का क्या मतलब हो गया, ये ट्रैवलिंग का कोई काम चालू करेगा, जैसे टिकट्स बनाना, टूर्स पे भेजना, तो इसको पैसा आएगा। इसको खुद घूमना फिरना पसंद नहीं होगा इस जातक को, क्योंकि अर्थ एलिमेंट वाला ना एक जगह बैठे रहना पसंद है। पर ये अगर अपने क्लाइंट से जाके मिलेगा, क्लाइंट से जाके भी मिलेगा, जब हम उपचार की बात करते हैं ना तो मैं ऐसे उपचार बताता हूँ, तो ये अपने क्लाइंट से भी रोज़ जाके मिलेगा, हफ्ते में एक बार जाके मिलेगा, तो इसको पैसा आने लग जाएगा, क्योंकि ये क्या कर रहा है, ये ट्रैवल कर रहा है। एयर का काम ट्रैवलिंग का होता है। वैसे ही इसकी ट्रिनिटी क्या है, इसकी ट्रिनिटी क्या है, सात तीन सात ग्यारह, और तीनों के अंदर आप देखोगे तो एयर एलिमेंट की राशि विराजमान है। और इसकी ट्रिनिटी के हिसाब से ही सारे लोगों की ट्रिनिटी होती है। जैसे किसी का अगर यहाँ पर दो लिखा है, किसी का यहाँ पर छः लिखा होगा, यहाँ पर दस लिखा होगा, तो इस हाउस में किसी के सात लिखा होगा, इस हाउस में किसी के ग्यारह लिखा होगा। तो ये भी तो ट्रिनिटी है ना, एयर की ट्रिनिटी। एयर के बहुत सारे काम हैं, आप गूगल सर्च करोगे तो इसको पैसा केवल इसी से आएगा। इसका मन बड़ा करेगा कि मैं अर्थ एलिमेंट के काम में लग जाऊं, पर इसको पैसा नहीं आएगा। इस, इस बात को पक्का कीजिएगा, पैसा केवल दूसरों से आता है और उसी से पैसा आता है जो आप जैसा नहीं है। वैसे ही मैंने एक और शेयर किया आप लोगों के साथ, इसमें तीन नंबर लिखा है, मतलब ये एयर एलिमेंट का है, और हकीकत में इसमें है ना, अभी अगर एयर है तो एयर के कौन-कौन सी राशियां हो गई जो हमने यहाँ पर देखी, तीन सात ग्यारह। तो तीन सात ग्यारह अगर लिखा हुआ है तो इसके आगे वाले बॉक्स में वाटर की राशियाँ होंगी चार आठ बारह। मैंने आप लोगों को बताया ना, चार आठ बारह की जो राशियाँ हैं, जैसे ये कर कैंसर राशि हो गई, इसके अलावा स्कॉर्पियो राशि हो गई, और इसके अलावा पाइसेस राशि हो गई। पानी भी तीन प्रकार के होता है, मैंने आपको कुछ एक्सप्लेन करने की कोशिश करी थी। तो उस तरीके से तो चार आठ बारह। अब पानी का काम क्या है, जैसे फिशरी है ना, हम जब मछली पालन करते हैं तो पानी है। बारह नंबर की जो राशि है जो इसके दसवें बॉक्स में लिखी है वो पाइसेस ही तो है। आप उसको देखोगे तो फिश का ही तो सिंबल है उसमें। तो जैसे हमने कहा ये बात, सीप, सीप होते हैं ना, जो मोती जो चुन के लाते हैं। अगर आप मोती की बात करते हो, और हम क्यों कहते हैं जिस पे चंद्रमा चलता रहता है तो उसे मोती पहनना चाहिए, है ना। चंद्रमा की कोई परेशानी है तो मोती की बात करते हैं। ये सब डिकोड पहले से हुआ हुआ है, सिर्फ लोगों ने कहीं ना कहीं गुमराह किया है। तो चंद्रमा क्या है, इसका तो लॉर्ड है ना, चंद्रमा कर्क राशि का तो लॉर्ड है, तो क्या काम करेगा ये? सीप का काम करेगा, दो लोगों के मेल जोल का काम करेगा। ये लोग जो चौथा नंबर वाला होता है ना, ये दो लोगों को मेल जोल भी कराता है, तो ये आदमी आगे चल के नेता भी बन सकता है। तो इस तरीके की कुछ कुछ चीज़ें हैं, बहुत डीप में समझना चाहें, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है, और बहुत डीप में समझना चाहें इस पूरे विषय को तो kundliGuruji का course ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज हमने देखा जो इसका की पॉइंट था कि पैसा केवल दूसरों से आता है, दूसरा कौन जो आप जैसा नहीं है। जैसे ये एयर एलिमेंट का है ना, तो इस जैसे व्यक्ति से पैसा नहीं आएगा। एयर एलिमेंट को कैसे पहचानते हैं? जो पतला है, घूमना फिरना पसंद करता है, जो ऑप्शंस चाहता है, है ना, जो डिज़ाइनिंग पे काम करता है, तो वो व्यक्ति को उसके काम से पैसा नहीं आएगा। जब वो दूसरे किसी का काम करता है तो उसे पैसा आएगा। और उसको एक और तरीके से पैसा आ सकता है, वो एक और ट्रिनिटी जो चार आठ बारह में लगी हुई है, उससे भी पैसा आता है। इस रहस्य को भी आगे आने वाले वीडियोस में डिकोड करेंगे। तो चलिए, धन्यवाद। आपको पसंद आया हो ये वीडियो तो ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए ताकि वो किसी अंधविश्वास में, किसी व्यक्ति के प्रभाव में कुछ गलत कर रहे हों तो उन्हें ये सब बातें पता चले। तो राजा हो आप और तन मन धन से राजा हो, इस बात को जरूर याद रखना, इसे भूल ना जाना। मैं फ़कीर हूँ, इसके लिए आप लोगों से विदा लेता हूँ। धन्यवाद।
नमस्कार, आशा करता हूँ कि आपको वास्तु गुरुजी के सारे वीडियोस पसंद आ रहे होंगे और घर बैठे आप इसका आनंद भी उठा रहे होंगे और कुछ सीखने को भी आपको प्राप्त हो रहा होगा। इसके अलावा एक छोटी सी छोटी सी इंफॉर्मेशन जो मैं इस वीडियो के माध्यम से देना चाहता हूँ। मुझे काफ़ी दिनों से इस तरीके के फ़ोन कॉल्स आते हैं कि सर इसका क्या उपचार होगा, उसका क्या उपचार होगा। छोटी सी इन्फॉर्मेशन ये है कि मैंने वीडियोस के माध्यम से सारे उपचार बताने की कोशिश की है, अपना प्रयास किया है, मैंने अपनी तरफ से बेस्ट दिया है इन वीडियोस को बनाने के लिए। अगर किसी को अपनी व्यक्तिगत राय है, अपनी व्यक्तिगत राय अगर हमसे लेना चाहता है, अगर कोई अपने प्रॉब्लम्स को सॉल्व कराना चाहता है, तो हमारे चार्जेस बहुत कम हैं। इस, इस क्षेत्र में सही मायनों में देखा जाए तो ये पहला हीरा है जो बहुत कम, बहुत कम मूल्य का है, बहुत कम मूल्य का है। बाकी लोग तो हीरे के नाम से कांच दे रहे हैं। अब देखिए, ये छोटी सी समझ की बात है, जिसे समझ आ जाए वो राजा, जिसे ना समझ में आए वो आज भी राजा। तो चलिए, हमारा बेसिक पैकेज स्टार्ट होता है सोलह हजार रुपए का। सोलह हजार रुपए हम किसी भी कंसल्टेशन का स्टार्टिंग रेट है, कोई भी कंसल्टेशन, और नौ रुपए स्क्वायर फीट उसमें एडिशनल कॉस्ट इंक्लूड होती है। एक एग्जाम्पल के माध्यम से आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, बेसिक रेट सोलह हजार रुपए और लेट से कि आपकी प्रॉपर्टी हजार स्क्वायर फीट की है। प्रॉपर्टी का स्क्वायर फीट कैसे नापा जाता है? ऑटोकैड के माध्यम से नापा जाता है। तो अगर आपकी प्रॉपर्टी हजार स्क्वायर फीट की है तो नाइन थाउजेंड रुपीज उसमें एडिशनल और जुड़ जाएगा। तो 16 प्लस नाइन हमारा कंसल्टेशन रेट है, 16 प्लस नाइन, 16 प्लस नाइन। और ये सारा कंसल्टेशन सबसे बेसिक पैकेज का है जो कि रेसिडेंशियल पर्पस का है। बाकी पैकेजेस भी हमारे पास है, मनी बैक गारंटी के भी पैकेजेस हैं, उनके रेट्स थोड़े से हाई हैं। तो आशा करता हूं आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। और किसी को कोई कंसल्टेशन लेना है या कोई आपके माध्यम से कोई प्रॉब्लम है जो आप अपनी जिंदगी की फेस कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि वो देवताओं के माध्यम से या आपके एफर्ट्स के साथ साथ इन एनर्जी फील्ड्स के इंप्लीमेंटेशन के माध्यम से वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, तो आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक को फॉलो करके अपना मैप भेज के कंसल्टेशन बुक करा सकते हैं। कुछ समय लगता है प्रोसेसिंग का, तो प्रोसेसिंग के टाइम को जरूर थोड़ा सा मायने दें ताकि आपके सक्सेस और आपके एनवायरनमेंट में जो इम्बैलेंसेस हैं वो इम्बैलेंसेस बहुत सही तरीके से बैलेंस हो जाए। धन्यवाद। राजा हैं आप।